Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम Harpreet एंड Vandana इन लोगों की कहानी पढ़ेंगे। They are business person. देखिए और समझिए, हमारा जो chapter है कौन सा है? हमारा chapter है Urban Livelihood. इस chapter की जो सीरीज चल रही है हमारी, तो उसमें हमने कितनी सारी अलग-अलग कहानियां सुनी है। अभी इतनी सारी अलग-अलग जो कहानियां सुनी है हमने, तो इन कहानियों में हमें क्या समझ में आ रहा है कि एक तो कहानी हमारी पैरेलल चल रही है जो chapter को साथ लेके चल रही है। दोनों बहनें शहर घुमा रही हैं पूरा, तो दोनों बहनें अब कहां पहुंच चुकी है? अब वो एक गारमेंट शॉप पे पहुंच चुकी है। अब वो गारमेंट शॉप पे जब आती है ना, तो गारमेंट शॉप की कहानी आपको यहां जानने को मिलेगी, Harpreet और Vandana की जो, अ, गारमेंट शॉप है वहां पर। ठीक है, अब देखो क्या होता है यहां पे, समझिएगा। ठीक, हम क्या देख रहे हैं? Urban Livelihood, मतलब कि शहर में लोग कैसे अपना जीवन चलाते हैं। तो एक जो ऑक्यूपेशन है, लोग क्या करते हैं मार्केट प्लेस में, खास करके जिनकी परमानेंट शॉप होती है, स्ट्रीट वेंडर्स की तरह नहीं है। स्ट्रीट वेंडर्स क्या है, तो वो बेचारे, अ, सड़क पे अपना सामान बेच के अपना जीवन यापन कर रहे हैं, जीवन चला रहे हैं, अपना पैसे कमा रहे हैं जिससे वो जी सकें। अब वहीं पे कोई क्या होता है, कोई बेहतर तरह से एक सिस्टमेटिक वे में बिजनेस चला रहा है, तो वो हम कहानी देखेंगे किसकी, Harpreet की और Vandana की। इनकी कहानी से हमें समझ में आएगा कि अच्छा ये कैसे जीवन चला रहे हैं। ठीक, तो Harpreet जैसे हैं तो वो बताते हैं क्या कि उन्होंने, अ, अपने पिताजी और क्या कह सकते हैं, अपने पिताजी और, अ, अंकल की एक शॉप है, गारमेंट शॉप, जो मार्केट एरिया में, जहां पे दोनों बहनें वो आई हैं सामान लेने। ठीक है, तो उन्होंने क्या करा है, उन्होंने, अ, अपना कॉलेज कंप्लीट करने के बाद में अब अपने पिताजी और अपने अंकल का हाथ बटाना चालू कर दिया है। वहीं पे Vandana जो उनकी माँ है, ठीक है, तो कहानी से जितना हमने रिलेट किया है, तो Vandana क्या है, Vandana भी बताती है कि वो खुद एक क्या है, फैशन डिजाइनर है, जो क्लोथ डिजाइन करती थी। वो भी शॉप में क्या होता है, संडे वगैरह के दिन वो आ जाती है ताकि जि-, अ, फेस्टिवल सीजन में जैसे ज्यादा भीड़ भाड़ रहती है तो वो संभाल सकें उस चीज को, दुकान को अच्छी तरह से संभाल सकें। तो वो बताती है क्या कि पहले की अपेक्षा आज धंधा बहुत ज्यादा बदल गया, आज बिजनेस में बहुत ज्यादा चेंज आ गए। आज लोग क्या प्रेफर करते हैं, स्टिच क्लोथ्स पहनना पसंद नहीं करते हैं। आप में से किसी ने कभी कपड़े सिलवा के पहने? नहीं। क्यों? क्योंकि अब स्कूल यूनिफॉर्म को छोड़ के, तो क्योंकि आज क्या है, स्कूल यूनिफॉर्म भी अब तो रेडीमेड मिलती है ना, तो स्कूल यूनिफॉर्म्स जो है, तो स्कूल यूनिफॉर्म्स भी आप रेडीमेड देख रहे हैं, तो पूरा मार्केट जो है वो रेडीमेड हो गया है। मतलब आप दुकान पे जाते हैं, आप देखते हैं ये, ये जीन्स ठीक लग रही है, ये शर्ट ठीक लग रहा है, ये टॉप ठीक लग रहा है, ये जो भी कपड़ा आपको पहनना है, तो आप क्या करते हैं, उसे खरीद लेते हैं और अगले दिन पहन के घूमने निकल जाते हो। तो उस तरह से अब गारमेंट शॉप में जो Vandana है वो बताती है क्या कि उनके एक्सपीरियंस के हिसाब से अब बहुत ज्यादा चेंज आ चुका है आ, मार्केट में, बिजनेस में। ठीक है, अब सब कुछ क्या हो गया, अब सब कुछ आप एक तरह से देखोगे तो लोग क्या पसंद करते हैं, रेडीमेड खरीदना पसंद करते हैं। और इसी तरह से इनकी जो रेडीमेड गारमेंट की शॉप है वो ग्रो कर रही है। ठीक है, वो ग्रो कर रही है। और पूरी कहानी फिर वो बताते हैं क्या कि मार्केट प्लेस में उन्होंने दुकान लगाई है। मार्केट प्लेस में अब क्या होता है कि आजू बाजू के जो एरियाज हैं वहां से लोग आते हैं, लोग आते हैं और क्या करते हैं, प्रोडक्ट खरीदते हैं, तो उनका बिजनेस धीरे धीरे ग्रो कर रहा है। उन्होंने एक कार खरीद ली, एक फ्लैट बुक कर लिया है, ठीक है, आजू बाजू की लोकेलिटी से लोग आते हैं और सामान खरीदते हैं, तो अच्छा बिजनेस चल रहा है उनका। उसी के साथ साथ में वो और क्या बताती है मार्केट के, मतलब मार्केट के अलावा जो अपने बिजनेस के बारे में चीजें बताती है कि अभी वो रेंट की बिल्डिंग में शॉप चला रहे हैं, रेंट की बिल्डिंग में शॉप चला रहे हैं, लेकिन over the period of time उनका ये प्लान है क्या कि वो अपनी खुद की एक बिल्डिंग बना लेंगे जिसमें अपना वो अपनी जो शॉप है वो चलाएंगे। तो इस तरह से आपने क्या देखा, एक कहानी के थ्रू समझा कि हाँ ये भी शहर में एक मतलब यहां पे आप कैटेगरी क्या पकड़ रहे हो, देखो कैटेगरी आपने बिजनेस पर्सन, मतलब कुछ लोग होते हैं जो क्या करते हैं, बिजनेस करते हैं, सामान बेचते हैं, खरीदते हैं और उससे अपना जीवन चलाते हैं। आपके बहुत सारे पेरेंट्स, बहुत सारे बच्चों के पेरेंट्स क्या होंगे, बिजनेस करते होंगे किसी ना किसी प्रकार का। तो शहरों में जैसे मैंने बताया, शहर में खेती तो करने से रहे आप, आपके फ्लैट के ऊपर, आपकी बिल्डिंग के ऊपर या फिर आपकी कॉलोनी के पार्क में खेती नहीं करोगे आप। आप क्या करोगे, किसी ना किसी तरह की एक्टिविटीज में एंगेज हो जहां से आपको पैसा मिल सके, कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहा होगा, ठीक है। जैसे आप देखोगे तो हर इंसान बिजनेस नहीं कर रहा है या फिर हर इंसान स्ट्रीट पे सामान नहीं बेच रहा है, कुछ ऑफिस में काम करते होंगे, तो वो अभी आगे पढ़ेंगे हम ऑफिस में कैसे काम करते होंगे, क्या काम करते होंगे। बाकी आपको यहाँ पे ये समझना है कि कुछ लोग बिजनेस भी करते हैं, किसी ना किसी प्रकार के प्रोडक्ट्स को बेचते हैं, खरीदते हैं और ये सिस्टमैटिक वे में करते हैं, ठीक है, स्ट्रीट वेंडर्स की तरह नहीं रहते हैं, इनके पास पैसा भी ज्यादा आता है। तो यहाँ पे एक एक्टिविटी ये हो गई Urban Livelihood में, हमने एक सोर्स ऑफ लिविंग लोगों का ये भी देख लिया, ठीक है। तो अब क्या है, like Harpreet and Vandana, there are many people who own shops in various markets of the city. तो Harpreet और Vandana की तरह बहुत सारे लोग होते हैं जो शॉप्स को ओन करते हैं कंट्री के अलग-अलग, सिटी के अलग-अलग पार्ट में, ठीक है। तो ये तो क्या Harpreet Vandana का एक एग्जाम्पल हो गया, इन्हीं की तरह और भी बहुत सारे लोग होंगे जिनकी गारमेंट की छोड़िए तो दूसरे प्रोडक्ट्स की शॉप्स होंगी, जैसे किसी की स्टेशनरी होंगी, ठीक है, किसी का रेस्टोरेंट होगा, तो अलग-अलग तरह की शॉप होगी सिटी के अलग-अलग पार्ट में। और सभी लोगों का एक्टिविटी अगर देखा जाए, सोर्स ऑफ अर्निंग देखी जाए, ठीक है, how do they earn their livelihood, तो वो इस तरह से अपनी दुकान से सामान बेच के पैसा कमाते हैं, ठीक। फिर क्या होता है, but most business person manage their own shops और बिजनेसेस। तो अधिकतर जो बिजनेस पर्सन होते हैं वो अपनी, जिन्होंने इस तरह की दुकानें खोल के बैठे हैं, तो अपनी दुकानों को खुद मैनेज करते हैं, खुद ही चलाते हैं, अच्छी तरह से चलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बताया गया, they manage their own shops and businesses but they do employ a number of other workers also, ठीक है। वो इसी के साथ साथ क्या करते हैं, अब जैसे मान लो एक बहुत बड़ी शॉप है किसी की, एक इंसान कैसे चलाएगा, तो वो गल्ले पे बैठ जाता है, आपने देखा होगा ना कैश काउंटर जो रहता है वो वहां पे बैठ जाएगा। बाकी क्या होंगे, उसने बहुत सारे दूसरे एम्प्लॉयज को हायर करके रखा होगा कि आप मेरी दुकान पे काम कर लो, मदद करवा दो, हम आपको सैलरी दे देंगे, ठीक है। तो but they do employ a number of other workers as supervisors and helpers. तो सुपरवाइजर्स की तरह, हेल्पर्स की तरह वो दूसरे लोगों को भी अपने यहाँ क्या कर लेते हैं, एंगेज करवा लेते हैं, अपने यहाँ काम पे रख लेते हैं। These are permanent shops that are given a licence to do business by the municipal corporation. अब हमने जो uh, पीछे जो कहानी पढ़ी उसमें देखा कि स्ट्रीट वेंडर्स का जो शॉप होता है, जो स्ट्रक्चर होता है, वो क्या होता है, टेम्पररी होता है, उसे पुलिस कभी भी उठा देती है। लेकिन यहां पे क्या देखने को मिल रहा है, तो these are permanent shops that are given a licence to do business by the municipal corporation. तो शहरों में एडमिनिस्ट्रेशन, अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन वाला जब chapter पढ़ा था मैंने आपको बताया था कि शहरों में एडमिनिस्ट्रेशन कौन संभाल रहा है, बड़े शहर है तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, छोटे शहर है तो म्युनिसिपैलिटीज, ठीक है। तो ये जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होते हैं ये क्या करते हैं, लाइसेंस दे देते हैं कि आप दुकान लगाइए, ठीक है, आप आपका ये सामान बेचिए, आपकी परमानेंट शॉप है, आपको कोई नहीं हटाएगा यहां से। तो these are permanent shops that are given a licence to do business by the municipal corporation. आगे समझ में? आगे क्या है, the, the municipal corporation also decides on which day of the week the market has to remain closed. अब म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन एक काम और करती है यहां पे, क्या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन डिसाइड करती है कि किस दिन, मतलब जैसे हफ्ता, एक हफ्ते में सात दिन होते हैं, बोलोगे सर पता है छोटी क्लास में पढ़ लिया था, लेकिन आप देखते हैं ना कि कहीं कहीं एरिया वाइज कभी कभी कहीं पे मंडे के दिन मार्केट बंद रहता है, कहीं पे ट्यूसडे, कहीं पे वेडनेसडे, कहीं पे थर्सडे, कहीं पे फ्राइडे, कहीं पे सैटरडे। तो जो एक स्पेसिफिक दिन रहता है जिस दिन बाजार बंद रहने वाला रहता है, वो दिन कौन तय करता है, तो वो डे जो है वो डिसाइड करती है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। और मार्केट एरिया में इस तरह के जो बिजनेस पर्सन होते हैं तो वो एक डे ऑफ ले लेते हैं, एक तरह का एक छुट्टी ले लेते हैं, एक छुट्टी वाला दिन होता है उनका। तो ये सारा सब कुछ मैंने आपको क्या किया है इस वीडियो में बताया, और बताया कि एक जो कैटेगरी होती है बिजनेस पर्सन्स की, जो ग्रुप होता है, वो एक, अ, Harpreet और Vandana की कहानी से हमने समझा कि वो कैसे अपनी लाइवलीहुड को अर्न करते हैं, वो किस तरह से अपना जीवन चलाते हैं। आ गया समझ में? यहां तक सारी चीजें क्लियर रहना चाहिए, ठीक है। अ, अब क्या है, तो इसी के साथ हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ सिस्टमैटिक वे में एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिसे आप क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको ये वीडियो लेक्चर्स देखना है, ठीक है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताना है ताकि उनकी भी मदद हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.